छात्रों, इस वीडियो में हम आपकी पाठ्यपुस्तक में, व्याकरण की पाठ्यपुस्तक में दूसरे टॉपिक के रूप में, दूसरे संदर्भ के रूप में, प्रसंग के रूप में दिए गए विषय विकारी शब्द का अध्ययन करेंगे। विकारी शब्दों के अध्ययन से पहले हम ये जान लेते हैं कि शब्द किन्हें कहा जाता है। शब्द की परिभाषा है, वर्णों के सार्थक समूह को शब्द कहते हैं, अर्थात वर्ण का अर्थ है अक्षर। हमारी वर्णमाला में, हिंदी वर्णमाला में जो भी अक्षर दिए गए हैं, उनके उस व्यवस्थित क्रम को जिनका कुछ अर्थ हो, अर्थ प्रतीत हो, अर्थ निकले, उन्हीं को हम शब्द कहते हैं। परिवर्तन के आधार पर शब्द दो प्रकार के होते हैं, अर्थात जितने भी शब्द हैं हिंदी भाषा में, उनमें से उन शब्दों को दो वर्गों में विभक्त किया जा सकता है। इस आधार पर, परिवर्तन के आधार पर। परिवर्तन के आधार का तात्पर्य यह है कि कुछ शब्द प्रयोग के आधार पर अपने रूप बदल देते हैं। प्रयोग के आधार पर कुछ शब्दों के रूप में परिवर्तन आ जाता है और कुछ शब्दों के रूप में परिवर्तन नहीं आता है। तो जिन शब्दों के रूप में परिवर्तन आ जाता है, बदलाव आ जाता है प्रयोग के आधार पर, उन्हें हम विकारी शब्द कहते हैं। और जिन शब्दों के रूप में परिवर्तन या बदलाव नहीं आता है, उन्हें अविकारी शब्द कहते हैं। यहाँ दोनों की परिभाषा दी गई है, विकारी शब्द और अविकारी शब्द। विकारी शब्द की परिभाषा है, जिन शब्दों के रूप में लिंग, वचन व कारक आदि के आधार पर परिवर्तन होता है, उन्हें विकारी शब्द कहते हैं, जैसे लड़का, लड़के, लड़कियां। अविकारी शब्द जिन शब्दों के रूप में लिंग, वचन व कारक के आधार पर परिवर्तन नहीं होता है, उन्हें अविकारी शब्द कहते हैं, जैसे धीरे धीरे आदि, अभी आदि। छात्रों, हिंदी भाषा में जितने भी शब्द हैं, उनको दो भागों में अविकारी और विकारी शब्दों में विभक्त किया जाता है। अविकारी शब्दों के अंतर्गत चार अव्यय आते हैं, जिनमें है क्रिया विशेषण अव्यय, संबंध सूचक अव्यय, समुच्चय बोधक अव्यय और विस्मयादि बोधक अव्यय। विकारी शब्दों के अंतर्गत संज्ञाएँ, सभी प्रकार की संज्ञाएँ, संज्ञा से जुड़े उनके उपविषय, लिंग, वचन, कारक आदि का समावेश होता है। उसके बाद सर्वनाम, विशेषण और क्रिया, ये सब विकारी शब्दों विकारी शब्दों के अंतर्गत आते हैं। तो पहले विकारी शब्दों में सबसे महत्वपूर्ण जो शब्द है संज्ञा, हम उसके बारे में जानेंगे। संज्ञा संज्ञा अर्थात नाम। छात्रों, दुनिया में, विश्व में जितनी भी वस्तुएँ हैं, सबकी पहचान के लिए उन्हें कुछ न कुछ नाम दिया गया है और उस नाम को ही हम संज्ञा कहते हैं। संसार में प्रत्येक वस्तु को जिस नाम से पहचानते हैं, वही उसकी संज्ञा होती है। पारिभाषिक रूप में किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान अथवा भाव के नाम को संज्ञा कहते हैं। जैसे कृष्णा, मनाली, राधा, हिमालय, उदासी आदि। संज्ञा के बिना हम अपने दैनिक जीवन में भाषा का प्रयोग नहीं कर सकते। अब यहाँ पर संज्ञा के भेद, टाइप्स ऑफ नाउन दिया गया है। संज्ञा के मुख्यतः पाँच भेद होते हैं। व्यक्तिवाचक संज्ञा, जातिवाचक संज्ञा, भाववाचक संज्ञा, द्रव्यवाचक संज्ञा और समूहवाचक संज्ञा। पहला है, पहला भेद व्यक्तिवाचक संज्ञा, प्रॉपर नाउन कहा जाता है। यहाँ व्यक्ति शब्द विशेष का भाव दर्शाता है। किसी विशेष व्यक्ति, वस्तु, स्थान अथवा भाव के नाम को व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे व्यक्तियों के नाम राम, रमेश, मीनल, मालती आदि।
नगरों के नाम, राजस्थान, मेरठ, मुंबई, चंडीगढ़ आदि। देशों के नाम, भारत, जापान, अमेरिका, लंदन आदि। त्योहारों के नाम, होली, ईद, रक्षाबंधन आदि। दूसरा भेद है जातिवाचक संज्ञा, कॉमन नाउन कहते हैं। जिस शब्द से किसी एक विशेष व्यक्ति अथवा स्थान का बोध न होकर समस्त जाति का बोध हो, उसे जातिवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे शहर, नदी, देश आदि। समूहवाचक व द्रव्यवाचक संज्ञाएँ भी जातिवाचक संज्ञा के अंतर्गत ही आती हैं, पर इनका भी अब स्वतंत्र रूप से अध्ययन किया जाता है। द्रव्यवाचक संज्ञा मटेरियल नाउन कहा जाता है। किसी पदार्थ या द्रव का बोध कराने वाले शब्दों को द्रव्यवाचक संज्ञा कहते हैं, जैसे सोना, चांदी, लकड़ी आदि। समूहवाचक संज्ञा, जो शब्द किसी समूह या समुदाय का ज्ञान कराते हैं, उन्हें समूहवाचक संज्ञा कहते हैं, जैसे सेना, कक्षा, भीड़, गुच्छा आदि। अगला है भाववाचक संज्ञा, एब्स्ट्रैक्ट नाउन। किसी गुण, दशा, भाव, अवस्था अथवा स्वभाव का बोध कराने वाले शब्द भाववाचक संज्ञा कहलाते हैं, जैसे ऊंचाई, बचपन, स्वतंत्रता, ठंडक आदि। आगे दिया दिया गया है भाववाचक संज्ञाओं की रचना। भाववाचक संज्ञाएँ कैसे बनती हैं या बनाई जाती हैं? कुछ संज्ञाएँ मूल रूप से भाववाचक संज्ञा होती हैं। कुछ संज्ञा शब्दों में उपसर्ग या प्रत्यय लगाकर उनसे भाववाचक संज्ञाएँ बनाई जाती हैं। तो पहले यहाँ पर दिया गया है जातिवाचक संज्ञाओं से भाववाचक संज्ञाएँ बनाना, जैसे पशु, पशुत्व, युवक, यौवन, क्षत्रिय, क्षत्रियत्व, तरुण, तरुणाई, पंडित, पांडित्य, मनुष्य, मनुष्यता, इंसान, इंसानियत, गुरु, गुरुता, रंग, रंगत, बूढ़ा, बुढ़ापा, देवता, देवत्व, बच्चा, बचपन, लड़का, लड़कपन, कुमार, कौमार्य, मूर्ख, मूर्खता, बंधु, बंधुता, चोर, चोरी, नारी, नारीत्व, ईश्वर, ऐश्वर्य, राष्ट्र, राष्ट्रीयता, माता, मातृत्व, स्त्री, स्त्रीत्व, भाई, भाईचारा, ठग, ठगी, व्यक्ति, व्यक्तित्व, मित्र, मित्रता, शिशु, शैशव, पुरुष, पौरुष, नेता, नेतृत्व, हिंदू, हिंदुत्व। आगे विशेषण शब्दों से भाववाचक संज्ञाएँ बनाई गई हैं। जैसे देखिए, बूढ़ा, बुढ़ापा, कुशल, कुशलता, लाल, लाली, भूखा, भूख, मूर्ख, मूर्खता, लोभी, लोभ, मीठा, मिठास, तपस्वी, तप, कठोर, कठोरता, मलिन, मलिनता, स्पष्ट, स्पष्टता, परतंत्र, परतंत्रता, भूखा, भूख, कुलीन, कुलीनता, हरा, हरियाली, दूर, दूरी, कंजूस, कंजूसी, सज्जन, सज्जनता, खट्टा, खटास, चालाक, चालाकी, प्यासा, प्यास, कुशाग्र, कुशाग्रता, सुगम, सुगमता, नीच, नीचता, पतला, पतलापन, लंबा, लंबाई, अच्छा, अच्छाई, गरीब, गरीबी, पंडित, पांडित्य, बुद्धिमान, बुद्धिमानी, काला, कालिमा, वीर, वीरता, कमजोर, कमजोरी, आलसी, आलस्य, कायर, कायरता, सुंदर, सुंदरता, विकल, विकलता, कटु, कटुता, भला, भलाई। आगे ये स्वाध्याय दिया गया है। निम्नलिखित वाक्यों में आए हुए संज्ञा शब्दों को रेखांकित करके उनके भेद लिखिए। पहला वाक्य है, सोनाबाई अपने चार बच्चों के साथ आई। यहाँ पर सोनाबाई एक विशेष महिला का नाम है, इसलिए यह व्यक्तिवाचक संज्ञा होगी और बच्चों जो है वह जातिवाचक संज्ञा के अंतर्गत आएगा। गाय बहुत दूध देती है। गाय एक पालतू पशु का नाम है, तो गाय जो है, यह जातिवाचक संज्ञा है। दूध जो है, वह द्रव्यवाचक संज्ञा के अंतर्गत आएगा। मैं रोज ईश्वर से प्रार्थना करता हूँ। ईश्वर भगवान, यह व्यक्तिवाचक संज्ञा है और प्रार्थना भाववाचक संज्ञा है। सैनिकों की टुकड़ी आगे बढ़ी। सैनिकों, ये जातिवाचक संज्ञा है, टुकड़ी समूहवाचक संज्ञा है। सोना चांदी, ये दोनों द्रव्यवाचक संज्ञाएँ हैं और महँगे होते जा रहे हैं। यहाँ पर दूसरी संज्ञा नहीं है। गोवा देख मैं तरंगायित हो उठा। यहाँ पर एक ही संज्ञा है, गोवा, जो कि व्यक्तिवाचक संज्ञा है। युवकों का दल बचाव कार्य में लगा था। यहाँ पर तो तीन संज्ञाएँ हैं, युवकों जातिवाचक संज्ञा है, दल समूहवाचक संज्ञा है और बचाव भाववाचक संज्ञा है। आपने विदेश में भ्रमण तो कर लिया है। यहाँ पर विदेश जातिवाचक संज्ञा है, भ्रमण भाववाचक संज्ञा है। इस कहानी कहानी जो है वह जातिवाचक संज्ञा है। समाज ये भी क्या है, जातिवाचक संज्ञा है। सागर का जल खारा होता है। सागर जातिवाचक संज्ञा और जल द्रव्यवाचक संज्ञा के अंतर्गत आता है। तो छात्रों, इस प्रकार से ये विकारी शब्दों के अंतर्गत जो पहला विषय था संज्ञा, वह यहाँ पर समाप्त होता है। धन्यवाद।